नमस्कार, जोहार एंड जय हिंद दोस्तों, मैं योगेश कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल अपना क्लासरूम में। दोस्तों, आज लोक कथाओं का जो छूटे हुए पाठ हैं, दो लोक कथाएं छूटा हुआ था, उसी में से एक जिसका नाम है खूंटा भीतर चियाँ गोटा, इसको आज करने जा रहे हैं। इसके साथ साथ में हम लोग देख लेंगे इसमें किस प्रकार से प्रश्न बनते हैं, तो पूरा सेशन में बने रहें। और कहीं और भी देखे ही होंगे आप लोग, ऑलरेडी बहुत सारे वीडियोज अपलोड हो चुके हैं, तो मैं नहीं कहता हूं कि आप वहां नहीं देखें, वहां भी देखें और यहां भी देखें, अंतर आपको समझ में आ जाएगी। इसलिए आपको देखना जरूरी है कि खूंटा भीतर चियाँ गोटा ये जो लोक कथा है, इस लोक कथा के जो संकलनकर्ता बोल सकते हैं या डोंगवैया बोल सकते हैं, ये कौन है? तो दिनेश कुमार दिनमणि जी हैं। लोक कथाओं से क्या समझते हैं इस बारे में हम लोग चर्चा कर चुके थे, और लोक कथा किसे कहते हैं यह भी हमने बता दिया था। लोक कथा कहने का मतलब होता है वे कथाएं जो पुरखों से चलते आ रहे हैं और एक जो कहानी के रूप में आपने अपने बड़ों से सुना होगा, उन्हीं कहानियों को हम क्या कहते हैं? लोक कथा कहते हैं, जिसका कोई लिखने वाला पता न चले। लेकिन यहाँ पर संकलनकर्ता के रूप में हम लोग दिनेश दिनमणि जी को जानते हैं, और दिनेश दिनमणि जी ने बहुत ही बढ़िया से इसे खोरठा में जो किताब में या कहानी में पिरोने की कोशिश की है। तो आज हम लोग देखने जा रहे हैं दिनेश दिनमणि द्वारा जो संकलन किया गया आपका एक खूँटा भीतर चियाँ गोटा। यह लोक कथा आपके सिलेबस में है, JSSC स्नातक स्तरीय, झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा और नगरपालिका सेवा, यानी कि स्नातक स्तरीय जितनी भी परीक्षाएं होंगी सभी में ये सिलेबस में शामिल है आपकी। तो आपको यह बहुत ध्यान से समझना है और जानना है क्या है यह। हिंदी की अगर बात करेंगे तो एक कहानी है, हिंदी में भी लोक कथा है जो बिहार में प्रचलित है, खूंटे में मोर दाल है, खूंटे में मोर दाल है, क्या खाऊं क्या पीऊं क्या ले परदेश जाऊं। यहाँ पर चिड़िया को दिखाया गया है और हमारी जो कहानी है लोक कथा है इसमें कौआ को दिखाया गया है, यानी कि कौआ और चिड़िया, बस इतना ही अंतर है, बाकी सारी जो है कहानी वही है। वो यहाँ पर कौआ है और हिंदी वाले जो लोक कथा है खूंटे में मोर दाल है, उसमें क्या है, चिड़िया है या गौरैया है, ये चीज जान लीजिए। तो दोनों का ही रूप एक जैसा है, थोड़ा बहुत अंतर के साथ में यह कहानी आपके सामने मैं रखने जा रहा हूँ। तो यहाँ पर मैं खोरठा से ही हिंदी में ट्रांसफ़र करूँगा और आप लोगों को समझना है। साथ में पीडीएफ के लिए आप लोग ग्रुप में ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि उसका, इसका जो पीडीएफ है वह शेयर होगा उसी ग्रुप में, जो आपके डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। तो आइए शुरू करते हैं खूंटा भीतर चियाँ गोटा। पहले तो जानिए खूंटा किसको कहते हैं और चियाँ गोटा किसको बोलते हैं। तो खूंटा कहने का मतलब है लकड़ी का वह खंभा जिस पर तार हो या कुछ अलग तरह के कुछ काम के लिए जमीन से जो गड़ा हुआ हो, खूंटा कहा जाता है उसी को। खूंटा बहुत तरह के होते हैं। एक तो होता है एकदम सॉलिड, अभी जो देख रहे हैं आ, लोहे का खूंटा हो जाता है, एक प्रकार का सीमेंट का भी खूंटा होता है। लेकिन यहाँ पर बात किया गया है लकड़ी का खूंटा का, और वह भी खूंटा कैसा, तो फटा हुआ खूंटा का। तो ये खूंटा जो होता है वह लकड़ी का ही एक रूप होता है, जो इस प्रकार से यहाँ पर आप लोग इमेज में देख पा रहे होंगे। इसी को हम लोग खूंटा बोलते हैं। इसी खूंटा के ऊपर एक कौवा है जो बैठा हुआ है, जैसा कि आप देख रहे हैं एक कौवा जो है वह बैठा हुआ है। इसके मुंह में चियाँ गोटा है। चियाँ गोटा मतलब इमली का बीज, इमली का जो बीज होता है उसी को बोलते हैं चियाँ गोटा। इसके पहले भी हम लोग बहुत बार चर्चा इस बारे में कर चुके हैं। तो वह बीज कहीं से लेके आते हैं और उसको, उस बीज को खाना रहता है, परंतु हो क्या रहा है उसके साथ में कि जैसे ही वो खाने खोजता है उसके मुंह से वह बीज जो है वह गिर जाता है और गिर के कहीं इस जो फटा फटा सा जगह है इसी में से समा जाता है। जब यहाँ पर वह समा जाता है तो बहुत कोशिश करता है वह निकालने का, लेकिन अंततोगत्वा वह उसे अपने मुंह से निकाल नहीं पाता है या अपने सामर्थ्य से निकाल नहीं पाता है। तब वह बहुत ही जो कौवा है वह बहुत तरह का जुगाड़ भिड़ाने की कोशिश करता है। इसी बीच में वह कई जगहों में जाता है हेल्प मांगने के लिए, यानी कि मदद मांगने के लिए, और उसे कहीं से मदद नहीं मिलता है। लेकिन अंतिम क्षण में जब लास्ट में वह अपने रौद्र रूप में आता है, एक छोटे से जीव या छोटा सा खोटा जिसको बोल सकते हैं या चींटी जिसको बोल सकते हैं, एक छोटा सा एक प्राणी है जिसके ऊपर लास्ट में वह हेल्प मांगता है, और वह भी जब इनकार करता है तो कौवे को गुस्सा आ जाता है और वह कहता है कि मैं अगर मुझे मेरा तुम हेल्प नहीं करोगे या मेरी सहायता अगर तुम नहीं करोगे तो मैं तुम्हें ही खा जाऊंगा। और फिर से वह कहानी वहाँ से रिवर्स आती है और लास्ट में जहाँ से प्रारंभ होती है वहाँ पहुँचती है। और यही प्रारंभ से अंतिम और अंतिम से प्रारंभ की यह कहानी है। इसमें बहुत सारा आपको नॉलेज है। नॉलेज यह है कि इससे ज्ञान क्या मिलता है कि किसी भी चीज़ के लिए आप अगर शिद्दत से कोशिश करें तो वह आपको मिलेगी, लेकिन उसके लिए प्रयास आपका लगातार होनी चाहिए और सही दिशा में प्रयास होनी चाहिए। तो यह कहानी आपको यह शिक्षा देती है कि जो प्रयास है उसे आप कम ना करें, सही दिशा में प्रयास करें, सही जगह पर सही फैसला लें, तब आपकी जो कामना है वह पूर्ण हो जाएगी। जैसे कि अभी आप लोग JSSC की परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, तो ऐसे में आपका कर्तव्य बन रहा है कि अपने लक्ष्य की ओर फोकस रहे और ज़्यादा से ज़्यादा स्टडी पर ध्यान दें। आज चलते हैं और इस कहानी का हम लोग पूरा विश्लेषण करते हैं, जो कि बिहार में भी एक लोक कथा है, उसी लोक कथा पर आधारित झारखंड की एक लोक कथा जिसका नाम है खूंटा भीतर चियाँ गोटा, इसको हम लोग चर्चा करते हैं। कह रहा है कि एगो कौआ कहीं से एगो तेतर तेतर चियाँ गोटा पैला, तकरा एगो खूंटा ऊपरे बैस के खा हल्ला। कैसे कैसे से चियाँ गोटा कौआ के ठोर से छूट के खूंटा के फाइटे समाई गेलै और कौआ बड़ी हानिसार भेल। कहते साधक चियाँ गोटा फांकी चल गेला। कौआ बहुत मेहनत से एक चियाँ गोटा, जो कि तेतर का चिया था, उसका गोटा कहीं से जुगाड़ किया था और उड़ते हुए आया और एक खूंटा के ऊपर बैठ गया और बोला अब मैं आराम से यहाँ पर इसे खाऊंगा। लेकिन किसी कारणवश उसका मुंह से वह चियाँ गोटा गिर जाता है और गिरने के बाद कहाँ चला जाता है तो उस खूंटा में समा जाता है। अब कौवा बहुत ज़्यादा हानिसार हो गया कि जिसको मैं खाने के लिए लाया था वह मैं खा नहीं पाया और वह क्या हुआ, इस खूंटे में समा गया। जब कौवा हानिसार होता है तो बहुत कोशिश करता है, बहुत कोशिश करने के बाद भी वह कौवा उसे निकालने में असमर्थ रहता है। कहता है मुद्दा कोई नहीं, हार नहीं मान ले और कोनो उपाय चिया गोटवा के बहरायक खाइबे करबे, मने मन कौवा ठानल। कौवा अपन से ढेर जिगिस्ता मतलब कोशिश ढेर जिगिस्ता कर ले, मुद्दा कोनो फायदा नहीं। बहुत जिगिस्ता किया लेकिन कोई फायदा उसको नहीं मिला। गोटवा खूंटक फाइटे ढेरे हेठ चल गेल हलै। खूंटक फाइटे मतलब फटा हुआ जो एरिया था उसका बहुत नीचे चला गया था। सोच भाई के कौवा एगो बढ़ई जुगुन गेल आर बढ़ैया के कहला और सोचा कि इसका काम तो लकड़ी काटने का काम और लकड़ी फाड़ने का काम किसका है, तो बढ़ई का है। तो वह क्या किया, एक बढ़ई खोजने के लिए चला गया और बढ़ई मिल गया और बढ़ई के जाके उन्होंने कहा, बढ़ई को क्या कहा वह सुनिए, बड़ा ही इंपॉर्टेंट है, ये बीच बीच से उठा के पूछा जा सकता है। बढ़ई को कहता है जाके, बढ़ई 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 खूंटा फार, खूंटा भीतर चियाँ गोटा। बोलता है बढ़ई बढ़ई खूंटा फाड़ो, खूंटा के भीतर क्या है? चियाँ गोटा। बढ़ई सब विवरण सुन के दूर दूरा के कहले, भाग रे कौआ चल लियो तोर खूंटा फारे ले। बढ़ई जो है सारा विवरण को सुन लिया, उसके बाद बोला कि तुमरा एगो चिया गोटा के चलते, एक छोटा सा दाना के चलते हम क्या जाएंगे पूरा खूंटा फाड़ने के लिए, मजाक समझ के रखा है, चल हटो यहाँ से। और बढ़ई क्या होता है, उस कौवा को दूर दूराना मतलब होता है गरियाना या धमकाना या उसके बात को नहीं मानना, तो उसको दूर दूरा के वहां से भगा देता है। और जब वो भगा देता है तब वो चला जाता है आगे। कौवा को क्या होता है, कौवा के बढ़ई या बढ़िया व्यवहार से बड़ी दुख भेलै, वो पहुंच गए राजा के पास बढ़िया के शिकायत करे। बोलता है कौवा को बढ़ई का जो ही था व्यवहार जो था, उस व्यवहार से बहुत दुखी हुआ कौवा और चला गया किसके पास, तो राजा के पास। और राजा के पास जाके बोलता है क्या, राजा को पास जाके बोलता है, राजा राजा बढ़ई बुलाओ, बढ़ई नाही खूंटा फारे, खूंटा भीतर चिया गोटा। राजा के पास जाता है, राजा के पास, और राजा के पास जाने के बाद क्या बोलता है, राजा राजा बढ़ई बुलाओ, राजा आप बढ़ई को बुलाओ। क्यों? तो बढ़ई को हमने बोला था खूंटा फाड़ने के लिए, तो उसने खूंटा को नहीं फाड़ा, क्योंकि खूंटा के भीतर में मेरा चिया गोटा घुस गया है और उसको मुझे खाना है, मैं उसको बहुत मेहनत से लाया हूं, उसे मुझे खाना है। तो राजा को भी यह बात हजम नहीं हुआ और कौवा का फरियाद राजा हूं ना सुन ले। राजा भी क्या बोला, उसका फरियाद को नहीं सुना, और नहीं सुना ही नहीं, उसके बाद राजा उसको डांट देता है, वो दुरदुरावल, मतलब वो भी डांट के भगा देता है। नेक्स्ट कौवा वहां से गुस्सा हो जाता है कि राजा भी मेरा बात नहीं सुना, राजा का तो कर्तव्य होता है सबका बात सुनने का, तो राजा ने मेरा बात नहीं सुना, कैसा राजा है जो एक छोटा सा जीव का एक इच्छा को पूरा नहीं कर पा रहा है। तो वहां से कौवा को बहुत गुस्सा आता है और कौवा गुस्सा के चला जाता है किसके पास, तो सांप के पास। सांप के पास चला जाता है। यहाँ पर थोड़ा सा ट्विस्ट है, यहाँ पर सांप नहीं, यहाँ पर अगर हिंदी का लोक कथा में जाएंगे तो हिंदी का लोक कथा में राजा के बाद चला जाता है सांप के पास और सांप को बोलता है कि रानी को डसो तुम। और यहाँ पर जो खोरठा की लोक कथा है इसमें बोलता है राजा को डसो तुम। तो यहाँ देखा, कौवा राग के सांप के पास चल गल, नाग सांप के नेहोर के कर ले, नाग सांप के पास जाके कंप्लेन किया। कौवा कहाँ चला गया, नाग सांप के पास, और नाग सांप के पास जाके कंप्लेन किया। बोल रहा है क्या, सांप सांप राजा का डंस, सांप सांप राजा का डंस, राजा नाही बढ़ई बुलावे, बढ़ई नाही खूंटा फारे, खूंटा भीतर चिया गोटा।
फिर बोलता है सांप को, सांप सांप क्या करो, राजा को तुम डसो। क्यों? क्योंकि राजा ने बढ़ई को नहीं बुलाया। बढ़ई को अगर राजा बुलाता तो बढ़ई खूंटा चीरता और खूंटा के भीतर में मेरा चिया गोटा था, हम खाते, किंतु राजा ने नहीं बुलाया, इसलिए सांप तुमसे मैं रिक्वेस्ट करता हूँ, तुमसे मैं हाथ जोड़ के विनम्र निवेदन करता हूँ कि सांप तुम क्या करो, राजा को डसो। राजा को डसेगा तब राजा को सबक मिलेगा कि कैसे लगता है। यहाँ पर थोड़ा सा जो है अंतर है कहानी में दोनों का लोक कथा में। नेक्स्ट बोलते सांप भी कौवा के नेहोर नहीं सुन ले, कौवा का रिक्वेस्ट को नहीं सुना। तब कौवा चल गेल कहाँ? डांग ठिन। डांग मतलब लाठी, डांग मतलब लाठी या लकड़ी का जो बड़ा डंडा होता है उसको बोलते हैं डांग। तो डंडा के पास चला जाता है। किसके लिए? अब डंडा के पास जाके कंप्लेन करता है कि डांग डांग सांप मार, सांप नाही राजा डसे, राजा नाही बढ़े बुलावे, बढ़े नाही खूंटा फारे, खूंटा भीतर चिया गोटा। अब जाके लाठी को कंप्लेन कर रहा है कि लाठी लाठी तुम सांप को मारो, काहे? सांप ने राजा को नहीं डसा, राजा ने बढ़ई को नहीं बुलाया, बढ़ई ने खूंटा नहीं चीरा, और खूंटा के भीतर में मेरा जो है वह चिया गोटा है जो कि मैं नहीं खा पाया। किसको जाके बोलता है? तो यह लाठी को बोलता है, यह डंडा को जाके बोलता है। कौन? तो कौन बोल रहा है? डंडा डंडा कौआ बोल रहा है। एक एक चीज जानिए, प्रश्न बनते हैं और इस प्रकार से प्रश्न पूछे जाएं। मुदा क्या हुआ, डांगो कौवा का बात नहीं मान ले, वो भी कौवा का बात नहीं माना। तब कौवा और गुस्सा गया <clears throat> और गुस्सा के कहाँ जाएगा सो देखिए, वो गुस्सा के चला जाता है किसके पास? आगे भीड़, आगे भीड़ चहट गया। आग से कहता है, आग से, आग आग डांग पड़ाओ, डांग नाही सांप मारे, सांप नाही राजा डसे, राजा नाही बढ़े बुलावे, बढ़े नाही खूंटा फारे, खूंटा भीतर चिया गोटा। क्या बोल रहा है? अब जाके आग को बोल रहा है कि आग तुम क्या करो, तुम जाके लाठी को जला दो। क्यों? तो लाठी जो है वह नहीं मार, मारा सांप को, और सांप ने क्या गलती किया कि उसने राजा को नहीं डसा। राजा ने क्या गलती किया, उसने बढ़ई को नहीं बुलाया, और बढ़ई ने क्या गलती किया तो उसने खूंटा को नहीं चीरा, क्योंकि खूंटा के भीतर में मेरा चिया गोटा है। देखिए इसका ये क्या है, लय देखिए कि कितना उसके प्रति इसका समर्पण है कौवा का खाने के लिए, कि उस चिया गोटा के लिए वह इतना मेहनतरत है और इतनी जगह वह घूम रहा है। नेक्स्ट बोलता है आगे, डांग जो है वह भी उसका बात नहीं मानता है। तब गुरगुरेले मतलब गुस्सा के कौवा चल गल एगो गड़िया। गड़िया मतलब होता है तालाब या पोखर, छोटा पोखर जिसको बोल सकते हैं, छोटा तालाब जिसको बोल सकते हैं, गोड़ुआ जिसको बोल सकते हैं। यहाँ पर गड़िया मतलब गोड़ुआ बोल सकते हैं। वहाँ चला गया और पानी को जाके वहाँ पर रिक्वेस्ट करता है। पनिया का अपन दुखवास सुनाए के नेहर कर ले, पानी को अपना दुख सुनाया और उसके साथ उसको बोल रहा है, पानी पानी आग निझाओ। निझाना मतलब बुझाना, बुझाना, निझाना मतलब भी बुझाना, ठीक है, बुझाना मतलब बुताना, ये भी मत समझना बुझाना मतलब बुझा रहे हैं बात को, ऐसा नहीं। पानी पानी आग निझाओ, आग नाही डांग पड़ावे, डांग नाही सांप मारे, सांप नाही राजा डसे, राजा नहीं बढ़े बुलावे, बढ़े नाही खूंटा फारे, खूंटा भीतर चिया गोटा। इतना फिर से वह कहानी को दोहरा देता है कि देखो बड़े ऐसे ऐसे बात है तालाब, तुम चलो, नहीं तो फिर तुमको भी हम बाद में सिखाएंगे। यही बोल के पानी भी उसका बात नहीं मानता है, बोला जाओ जाओ जाओ, जो करना है कर लो। कौवा को दूर दूरा के भगाता पानी भी, बोला हम नहीं करेंगे तुम्हारा काम, यहाँ बड़ा आया है तुम आग बढ़ाने एक चिया गोटा के लिए तुमको हम इतना लंबा चौड़ा कहानी सुनाएंगे और इतना लंबा चौड़ा में कहें पानी हो के कौवा हाय निसार कर ले। और पानी कर ले, अब चलनो तोर खातिर आग नहीं जावे ले। बोलता अब चले हम तुम्हारे लिए आग बुताने के लिए, हमारा काम नहीं है जब हम तुम्हारे लिए आग बुताने। तब चला जाता है किसके पास? हाथी के पास। कहाँ जाता है? वहां से भी हार मान के चला जाता है हाथी के पास और हाथी को जाके बोलता है फरियाद को, फिर से दोहराता है, हाथी हाथी पानी घाट, पानी को घेर दो तुम, पानी को बर्बाद कर दो तुम, पानी को सुखा दो तुम, तुम अपना सूंड से पानी को उच के फेंक दो, इतना गांजो कि पानी कीचड़ हो जाए। तो बोलता है हाथी हाथी पानी घाट, पानी ना ही आग निझावे। पानी क्या करता है? आग को नहीं निभाता है। निभाना मतलब यहाँ पर बुताना, आग को नहीं निभाता है। आग नहीं डांग पड़ावे, डांग नहीं सांप मारे, सांप नहीं राजा के डसे, राजा नहीं बढ़े बुलावे, बढ़े नहीं खूंटा फारे, खूंटा भीतर चिया गोटा। फिर बोल रहे क्या? खूंटा के भीतर चिया गोटा है।
तो इसका कौवा का बात इस बार हाथी भी कौवा का बात क्यों सुनेगा, उतना बड़ा जीव है, इसका बात सुनेगा क्यों? तो कौवा ओ कह कर दिले आर चललिए एगो चिया गोटा के दाएं पानी घाटेले। कौवा मन मार के वहां से चलल आर चहट गेल लूती के पास। लूती मतलब होता है इस चींटी के पास। चींटी के पास वह चला गया। कौन? तो कौवा। अब देख रहा है वहां पर बैठे बैठे पेड़ के ऊपर से सोच रहा है कि जो ये चींटियां हैं, चींटियां, इसमें बड़ा यूनिटी है। क्या है यूनिटी? देखे होंगे आप लोग चींटी को, तो चींटी का यूनिटी का सब कोई एग्जाम्पल देते हैं। चींटी एक लगातार एक ही में चलते हैं और एक साथ में मिलकर काम करते हैं। तो चींटी की यूनिटी को देखकर उसका मन में ख्याल आया, क्यों नहीं अब चींटी से ही इस बात को रखा जाए। और उन्होंने क्या किया, चींटी के पास गया और कहा, लूती लूती हाथी मार, हाथी ना ही पानी घाटे, पानी ना ही आग निझावे, आग ना ही डांग पड़ावे। फिर से वो सारा परिक्रमा घुमा दिया। जब वो अभी नहीं बात माना, तब यहाँ पर कौवे को क्रोध आया और कौवा बोला कि एगे लूती, हमार बात अगर ना सुनबे तो एके एके करके बीच के तोहनिए के खैबो। जब देखा लूती भी उसका बात नहीं माना चींटी, तो चींटियों को बोला, चींटियों को बोला कि अगर हमको वो चिया गोटा नहीं मिला तो हम तुम ही लोग को खाएंगे। अब मरता क्या नहीं करता। अब देख लिया चींटी कि भाई अब तो बात बहुत बिगड़ जाएगा अगर हम नहीं इसका बात सुनेंगे तो। चींटी सब समझ गया कि भाई अब हम ही को खाएगा, इससे बढ़िया है कि इसका बात को सुन लो, हो सकता है बच जाए, क्योंकि चींटी को खाने में लेट नहीं लगेगा कौवा को, वो उठा के खा लेगा। तो चींटी सबको वह जो है बात रास आई और उन्होंने कहा ठीक है, तो कोशिश करके देखा जाता। यहां पर कहा है कि अगर लूती हमार बात नहीं सुनमे तो एक एक करके बीच के तोहनिए के खैबो। जैसे ही यह बात बोलता है तब लूती सब दिमाग लगाता है। ई बतिया सुन के लुतियन डराए गलत। लुतियन मतलब जो चींटी सब है वो डर गया और कौवा के बात मान के कौवा के पेछू पेछू से हाथी के पास पहुंच गया। वह कहाँ जाता है? कौवा, कौवा के साथ साथ में चींटी, और चींटियां चला कहाँ? तो हाथी के पास।
अब हाथी के पास गया तो हाथी पूछ कहाँ जा तो हईन, तो लुतियन हाथी कहा तोर सूढ़े ढुकबो। हाथी को बोल रहा तुमरा सूंड में हम लोग घुसेंगे। तो काहे ने बात मान ले हाथी, तो काहे ने बात मान ले कौआ के, कहले जे कौआ के काम काहे ने तो कर ली, एकर बात मानने तो आज खैर ना है। बोलते इसका बात नहीं मानेगा तो आज तुम्हारा कोई खैर नहीं, हम लोग तो घुसेंगे तुम्हारा सूंड पे। नेक्स्ट बोलता हथिया अकबकाय के कौआ के संगे संगे पानी के पास पहुंचला। पहुंच गए पनिया जो तालाब था, पनिया पूछले हथिया के, वह जवाब दिले तोरा हिड़ेर के घिसैट कर देबो, काहे ने तोय कौआ के बात मान ले। हाथी बोल रहा है किसको, तालाब को, कि तुमको हम ऐसे रगड़ेंगे, ऐसे घिसट कर देंगे कि तुम बर्बाद हो जाओगे, तुमको हम छोड़ेंगे नहीं। बोले कि तुम काहे नहीं कौआ का बात माना। पनिया सुन के हाथी के रहम करे कहले आर कौआ के माफी मांग के चलल आगे के पास। आग आपन दने पानी के आविते देख के डराई गेला। आग जो है वह भी अपने तरफ पानी को आता देख डर, डर गया और सब मामला बुझ गया और वो भी कौवा के साथ हो लिया। आग भी डांग को जलाने के लिए, डांग भी आग का डर से गुमाए गला और कौवा काम करे ले शुरू, मतलब कौवा का काम करने के लिए तैयार हो गया। वो जखन सनसनैले सांपे के पास गेल तो सांपो डर के कौवा के संगे मोहर गेल, मतलब कौवा का साथ हो लिया सांप भी, और चला किसके पास, राजा का घर के पास। अब राजा के घर के पास जब सब चल गया तो राजा देख लिया कि बाप रे, तो सब उठ के चला आया एक साथ में। तो आपने दने राजाएं सांप के फेना काढ़ले आते देख के सांप के कहले कहाँ जाए रे। सांप जब फन काट के आया तो बोले सांप को कि कहाँ जाए रे, तो बोले तो तोहरे डसे ले, तो तुम ही को मारने जा रहे हैं। सांप कहला, राजा पूछले जे हमार की दोष, तो बोला मेरा क्या कसूर है। तखन सांप कहले तोहे कौआ के फरियाद काहे नहीं सुनलक, तो तुम कौआ का फरियाद क्यों नहीं सुना, जवाब दो। तब राजा समझ गया कि बात क्या है। तब राजा को समझ में आ गया कि यह बात कहाँ से निकला है। सांपे की बतिया सुन और सांपे के संग कौआ के देख राजा सभे बुझ गया। राजा सभी बातों को समझ गया और सभी बातों को समझने के बाद राजा ने क्या किया, बढ़ई को बुलाया और बढ़ई को बुला के बोला कि जाओ तुम खूंटा चीरो और खूंटा चीर के इसको चिया गोटा दे दो। तो बढ़ई भी क्या किया, काठ को लेके चला गया, अपना टांगा लेके गया और उसको चीर दिया और चीरने के बाद उसको चिया गोटा दे दिया और जो लकड़ी बचा उसको अपने घर ले गया। राजा इस बीच में कौआ का जो जिरमिट मतलब जिद और जिगित्सा उसकी बुद्धिमानी, दोनों का तारीफ मन ही मन किया और कहा कि इस प्रकार से अगर कोई आदमी किसी काम के लिए ठन जाए या लग जाए तो वह क्यों किसी भी तरह से अपना काम कर सकता है। अब यहाँ पर कई तरह के प्रश्न भी बन जाते हैं या आपका खत्म हो गया कहानी। खूंटा भीतर चियाँ गोटा में प्रश्न क्या बन जाएंगे आपके सामने, वो मैं चर्चा कर देता हूं। सबसे पहले तो इसका खूंटा भीतर चियाँ गोटा के संकलनकर्ता कौन है, पहला क्वेश्चन बन जा, बन जाता है इसका संकलनकर्ता। संकलनकर्ता कौन है लिख लेंगे, लाइन बाय लाइन दिखेंगे। दूसरा क्वेश्चन आपको बोलता है कि खूंटा भीतर लोक कथा खूंटा भीतर चियाँ गोटा में मुख्य भूमिका किसका है, भूमिका इसमें किसका है, मुख्य भूमिका में कौन है, तो मुख्य भूमिका में कौन है, कौवा। तीसरा टाइप का क्वेश्चन बीच बीच से उठाया जा सकता है, जैसे कौवा का फरियाद जब सांप नहीं सुना तो कौवा किसके पास गया, जैसे इस प्रकार से होगा। पूरा लेंथ जो है वो क्लियर करिएगा कि बढ़े नहीं सुना, बढ़े नहीं सुना तो किसके पास गया, तो गया राजा के पास। राजा नहीं सुना तो किसके पास गया, तो राजा नहीं सुना तो किसके पास गया, सांप के पास। सांप नहीं सुना तो किसके पास गया, लाठी या डांग के पास। लाठी या डांग नहीं सुना तो किसके पास गया, आग के पास। जब आग नहीं सुना तब किसके पास गया, पानी के पास। और पानी जब नहीं सुना तब किसके पास गया, हाथी के पास। और हाथी जब नहीं सुना तब किसके पास गया, तो लूती के पास, यानी कि लूती यानी कि चींटी के पास। तो ये सीरीज एकदम याद रखेंगे कि किसके किसके पास गया है, तो वो सारी चीजें आपको क्लियर हो जाएगा। इस सीरीज में जैसे ही आपका क्वेश्चन आएगा, दस क्वेश्चन इस सीरीज से ही बन जाएंगे, तो दस क्वेश्चन वहां से मिल जाएगा। बोलता है इस कहानी से शिक्षा क्या मिलता है, इस कहानी से क्या शिक्षा मिलता है, शिक्षा क्या मिलता है, तो निरंतर प्रयास करने से, निरंतर प्रयास करते रहना चाहिए, प्रयास करते रहना चाहिए। इससे यही शिक्षा मिलती है कि मनुष्य को निरंतर प्रयासरत रहना चाहिए।
तो इस प्रकार के प्रश्न आप लोगों के सामने बन जाएंगे। चलिए, आज का सेशन कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा। तब तक के लिए जय हिंद, जोहार। जितने भी छूटे हुए पार्ट हैं वो साथ साथ में चलते जाएंगे। क्विज आप लोगों को एक महीना पहले स्टार्ट हो जाएगा। फुल लेंथ टेस्ट सीरीज जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट यूट्यूब पे लाइव होगा। आप लोग उस समय एक समय निश्चित करके आप लोगों को जोड़ दिया जाएगा, लिंक भी शेयर कर दिया जाएगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।